Ease of doing business index में भारत ने जबरदस्त छलांग लगाई है। रैंकिंग में भारत 23 अंकों के उछाल के साथ 77वें पायदान पर पहुंच गया है। साल 2017 में Bharat ease of doing business में 100वें स्थान पर था। बीते दो सालों में ease of doing business index की रैंकिंग में सुधार करने वाले टॉप 10 देशों में भारत भी शामिल है। दक्षिण एशियाई देशों में भारत की रैंक फर्स्ट है। वित्त मंत्री arun jaitley ने ease of doing business पर अपनी बात रखते हुए कहा कि ease of doing business index में भारत ने बीते चार सालों में काफ़ी सुधार किया है और जब से मोदी सरकार सत्ता में आई है तब से भारत इस पायदान में लगातार बेहतर होता जा रहा है और 142वें स्थान पर था 2014 तक और अब 77वें स्थान पर आ गया है। उन्होंने कहा कि इस इंडेक्स में 50 पायदान पर आने की कोशिश भारत की लगातार जारी है और इस दिशा में काफ़ी तेज़ी के साथ वो काम कर रहे हैं। 2014 में इस इंडेक्स की अगर बात करें तो भारत ने बहुत बेहतर प्रदर्शन नहीं किया था, लेकिन 2017-18 आते आते भारत का प्रदर्शन सुधरा है। ये इंडेक्स उन देशों का होता है जहां पर व्यापार करना आसान होता है। अभी तक काफ़ी परेशानियां होती थीं नौकरशाही की वजह से और काफ़ी मुश्किलात पेश आते थे भारत में व्यापार करने के लिए, लेकिन अब हालात बेहतर हुए हैं। सरकार की कोशिशों से काफ़ी चीज़ें डिजिटल हुई हैं और सिंगल विंडो क्लियरेंस की जो शुरुआत की गई उससे भी भारत में व्यापार करना आसान हुआ है।
तो जब ये वर्तमान सरकार बनी थी तो 26 मई हो चुकी थी, तो जो 2015 की रिपोर्ट है वो अक्टूबर 2014 में आई थी, और इसलिए जो पुरानी सरकारों ने काम किया हुआ था वो उसके आधार पर बनी थी वो रिपोर्ट। तो इसलिए 2014 में हम कहां थे 2015 की रिपोर्ट के मुताबिक, और 4 साल में कहां पहुंचे, क्योंकि आपको याद रहे कि प्रधानमंत्री जी ने यह कहा था कि हमें पहले 50 में पहुंचना है, और यह तब कहा था जब सरकार बनी तो हम पोजीशन नंबर 142 पे थे, we were 142। तो 142 से 5 साल में 50 तक पहुंच जाएं, ये शायद आज तक वर्ल्ड बैंक बिजनेस।